यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है दोसो साथवा दिन आपका पारिवारिक व्रक्ष प्रती भेजी मुझे पता चला मेरे परदादा का नाम एब्रहाम गेंबल था मेरे परदादा का नाम इसहाँख था और उनके भाई का नाम मूसा था मेरे पिता यहुदी थे वह एक वकील थे और 1927 में तुमभी जिनके युनिवर्सिटी में नियम के एक डॉक्टर बन चुके थे बाद में उन्होंने एडॉल्फ हिटलर का मेंन कैंप पढ़ा और जानते थे कि उनके साथ क्या होने वाला था क्योंकि वह इस्राइली थे वह इंग्लेन में आये और एक अंग्रेजी वकील की भी शिक्षा उन्होंने ली उनकी बहन और माता-पिता भी बाद में आ गए उनके परिवार के बाकी बहुत से सदस्य दकाव, रीगा और दूसरे नाजजी कॉंसेंट्रेशन कैंप में नश्ट हो गए सदियों से यहुदियों के साथ बरताव जटिल रहा है और कभी-कभी दुखद भी कभी-कभी बाइबल के लेखांच ने यहुदियों विरुद निंदा के एक हतियार के रूप में गलत अर्थ बताया और गलत तरीके से उप्यो किया गया पुराने नियम में परमेश्वर के लोग इसरायल देश थे नई नियम में परमेश्वर के लोग वे सभी हैं जो इश्यू मसी में विश्वास करते हैं हमारा इतिहास और पारिवारिक एक व्रक्ष समान है हम एक ही परमेश्वर की अराधना करते हैं और प्रेरीद पॉलूस हमें बताते हैं कि उद्धार का मार्ग हम सभी के लिए एक समान है। बजन सहिता 89 का 14-18 आपका परमेश्वर इस्राइल का परमेश्वर है। जिस परमेश्वर की हम अराधना करते हैं वह इस्राइल का पवित्र है। हमारी ढाल यहवा की और से है, हमारा राजा इस्राइल के पवित्र की और से है। बजन सहिता के लेखक परमेश्वर के विशय में कहते हैं तेरे सिहासन का मूल सही और नियाय है। करुणा और सच्चाई तेरे आगे आगे चलते हैं। परमेश्वर के द्वारा इस्राइल के लोगों का चुनाव उन्हें अत्यनिष्ठ और अन्याई नहीं बनाता है, वह प्रेम और वफादारी के परमेश्वर हैं, वह सभी लोगों से प्रेम करते हैं, उनके सिहासन की नीव सत्यनिष्ठ और न्याई है, वह सही तरीके से काम कर और दूसरे देशों के प्रती उनका बरताव कभी भी अन्याय नहीं होगा। नहीं भर मगन रहते हैं और तेरी सत्यनिष्ठा के कारण महान हो जाते हैं क्योंकि तू उनके बल की शोभा है इसके परिणाम स्वरूप हम हवा में चल रहे हैं। उद्धार की परमेश्वर की योजना इसराइल के साथ शुरू होई। इसराइल, यहुदी और बाकियों अन्यजातियों के लिए उनकी योजना अलग न किये जा सकने वाले रूप में जुड़ी हुई है। अब इससे आप क्या समझते हैं। अर्थात हम पर जिन्हें उसने न केवल यहुदीयों में से बरन अन्यजातियों में भी बुलाया। उद्धार की उनकी योजना केवल इसराइल देश से बढ़कर है। उद्धार इन पर आधारित है। विश्वास ना कि अपने अच्छे कामों द्वारा। दया ना कि जिसके आप लायक थे, भरोसा ना कि जहां पर आज जन में थे। होशे के वचनों पर चित्र बताते हुए पॉलूस इसे प्रदर्शित करते हैं। परमेश्वर ने कहा कि वह उन लोगों को बुलाएंगे जो मेरे लोग नहीं थे, अर्थात अन्यजाती, मेरे लोग, मेरे प्रिय और जीवित परमेश्वर की संतान। यह एक अद्भुत सुविदा है कि परमेश्वर के लोगों के भाग ने परमेश्वर के द्वारा प्रेम किया जाए, उनकी संतान, उनकी दया का केंद्र बनने के लिए बुलाया जाए, महिमा के लिए पहले से तयार हो जाएं, ताकि वह अपने महिमा के धन को दिखाएं। नए नियम में किसी को भी छोड़ा नहीं गया है, हर कोई उधार पा सकता है, परमेश्वर ने इश्व के द्वारा विश्वास से सत्यनिष्ठा को संभव बनाया है। हे भाईयों, मेरे मन की अभीलाशा और उन के लिए परमेश्वर से मेरी प्रार्थना है कि वे उधार पाएं। एक मात्र तरीका यह है, जिससे वे उधार पा सकते हैं और यह विश्वास के द्वारा है, सत्यनिष्ठा के द्वारा जो परमेश्वर से आती है। यह सत्यनिष्ठा मसी के द्वारा आती है क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले के लिए सत्यनिष्ठा के लिए मसी व्यवस्था का अंत है। बड़ा धर्ती हिला देने वाला, जीवन बदलने वाला, इतिहांस बनाने वाला कथन है। एक बहुत बड़ा विवाद हुआ कि पॉलूस का क्या अर्थ था, किन्तु कुछ चीजें स्पष्ट हैं। पहला इशु ने आपको व्यवस्था के उद्धार खोजने का प्रयास करने से मुक्त कर दिया है। कोई भी व्यवस्था के द्वारा उद्धार नहीं पा सकता था। इशु के अलावा कोई भी संपुर्ण व्यवस्था का पालन नहीं कर पाया। मसी व्यवस्था का अंत है इसमें उन्होंने आपको अपनी खुद की सत्यनिष्ठा स्थापित करने से मुक्त कर दिया है इसके बजाए अब आपको वह सत्यनिष्ठा दी गई है जो परमेश्वर से आती है दूसरा मसीही व्यवस्था का अंथ है इसमें उन्होंने व्यवस्था को पूरा किया है। इशु ने एक बार अपना वरणन किया कि वह व्यवस्था को पूरा करने के लिए आये हैं। मती 5 का 17। व्यवस्था का उदेश्य था कि हमें इशु की और ले जाए। गलातियों 3 का 24। अब इशु आ गए इसका काम पूर किया। क्रूस के द्वारा आप उनकी आग्याकारिता के लाब को ग्रहन करते हैं। चौथा मसी व्यवस्था का अंत है। इसमें उन्होंने आपको व्यवस्था के बोज और दंड से मुक्त कर दिया है। जैसे ही हम नियमित रूप से असफल होते हैं, वैसे ही हम दंड के ए आपका धनिवाद क्यूंकि ईशु में विश्वास के द्वारा आपका उध्धार सभी के लिए खुला है। आज मैं इसराइल के लोगों के लिए प्रार्थना करता हूँ, मेरे हिरदय की इच्छा और परमेश्वर से प्रार्थना है कि उनका उध्धार हो जाए। पुरान यूजीन पीटरसन लिखते हैं, नाम इस कहानी को लिखते हैं, सैकडो नाम, नामों की सूची, नामों के पन्ने के बाद पन्ने, व्यक्तिगत नाम पवित्र इतिहास प्रभावित न होने वाले बलों या प्रथक विचारों से निर्मित नहीं किये गए थे, यह नामों से बुने गए, व्यक्ति हर एक अद्वितिय, इतिहास गैर व्यक्तिगत धरम के विरुद्ध कड़ा बचाव स्थापित करते हैं, एक कहानी को बताने के कई तरीके हैं, इतिहास की दो पुस्त के उसी समयकाल के विशय में हैं, जैसा शमुयल और राजाओं की पुष्तें, न इसराइल का इतिहास हमारा इतिहास है, हमारा इतिहास आदम तक जाता है और मनिश्य के वंश का आरंभ, चर्च फिर से अबरहाम तक जाता है, अबरहाम इसहाक के पिता थे, इसहाक के पुत्र ऐसाव और इसराइल, इसराइल और इश्यू मसी का चर्च दोनों अबरहाम को अपने पिता के रूप में देखते हैं। जैसे कि यह सिर्फ उलेखनीय है और केवल प्रसिधी प्राप्त करने में रूची रखती है। मीडिया केवल यह प्रश्ण पूछती है कि क्या यह प्रसिध है या नहीं। लेकिन जैसा कि बिशप लेसली न्यूबिगिन ने बताया यह बेतु की बात है। महान सामराज दर्शन शास्त्र एक राजनैतिक दल के शासन वाले राज से अधिक चर्च का जीवन काल रहा है। अब लोगों की सोच की संपूर्ण सीमा में जो चीजें भरी हुई लगती हैं वह केवल कालपनिक भूतकाल में आधियादगार अब से 20 वर्श के पहले की होगी। लेकिन चर्च अब भी यहाँ पर होगा। इसमें दी गई वास्तविक्ता को मसीहियों के रूप में हमारी सोच के बीचों बीच होना चाहिए। आ रहा है। हे यहवा वे लोग तेरे मुख के प्रकाश में चलते हैं। पजन सहीता नववासी का पंद्रा